हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आज हम एक नए टॉपिक की बात करेंगे जो कि है juice jacking. Juice का मतलब यहाँ जो आपके मोबाइल, स्मार्टफोन, Laptop में जो डेटा है उससे है। ये इसमें इंक्लूड होते हैं पासवर्ड, video, images, सब कुछ। और Jacking का मतलब है टू steal, इलीगली कुछ डेटा चोरी करना। तो juice jacking का मतलब है इलीगली डेटा चोरी करना। तो आज हम डिटेल में जानेंगे कि juice jacking क्या होती है, इससे कैसे बचा जा सकता है, यदि किसी के साथ scam हो जाए तो उसके बाद क्या-क्या करना चाहिए, हमें क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए, इससे बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए और क्या-क्या नहीं करना चाहिए, ये सब आज हम जानेंगे इस video में।
दोस्तों, तो juice jacking हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। Jacking means take something illicitly steal, चोरी करना। और juice यहाँ पे मतलब है आपके tablet, ipad, Laptop का डेटा या OTP या video. A new type of scam done through public charging port. जो आजकल हम public charging जो पोर्ट होते हैं एयरपोर्ट पर या Railway station, Metro पर या बस अड्डों पर हम अपना मोबाइल कनेक्ट कर लेते हैं और चार्ज करने लग जाते हैं। लेकिन हमें ये नहीं पता कि आजकल जो स्कैमर है वो इन्हीं पॉइंट्स का एक्सप्लोइटेशन करते हैं और इनके पीछे एक चिप लगा देते हैं, जिससे जैसे ही आप कनेक्ट करते हैं तो आपका डेटा उनके पास कॉपी होने लग जाता है। कई केसेस में तो वो आपके मोबाइल या जो डिवाइस है उसका पूरा कंट्रोल भी ले सकते हैं। What we do और नीड टू do, हमें हम क्या करते हैं और क्या करना चाहिए। जब भी हम हमारा फ़ोन जो आउट ऑफ वो charging होने लगता है, वह जाते हैं हम कॉफ़ी शॉप पे, मॉल में, स्टोर में, और जो वहाँ पर चार्जर होते हैं उसमें कनेक्ट कर लेते हैं और जो अपनी charging है वो फिल करने लगते हैं, जिसे हम juice कहेंगे। बट इस नॉर्मल सिनेरियो में भी जो fraudster हैं आजकल बहुत चालाक हो गए हैं, वे हमारा डेटा चोरी कर रहे हैं। Scamster क्या करते हैं, public charging port पर जो एयरपोर्ट, bus stand, Hotel में लगे होते हैं, इसमें malicious hardware या सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर देते हैं, जिससे वे आपका डेटा आसानी से चुरा सकते हैं। Juice jacking काम कैसे करता है? Juice jacking can be work in following ways. Malicious charging station, scammer are setting up charging point. वे जो charging पॉइंट होते हैं जो आपको लगते हैं कि हमारी सुविधा के लिए बनाए गए हैं, लेकिन उन्होंने वो अपनी सुविधा के लिए कर लिए हैं और उसमें उसे वो रिग कर देते हैं, यानी चेंज कर देते हैं, जिससे वो आपका डेटा कलेक्ट कर सकते हैं। डेटा थेफ्ट, एक बार जैसे ही आपने अपनी डिवाइस उनकी जो केबल लगी होती है वहाँ पर उसमें कनेक्ट की, तुरंत आपका डेटा चोरी हो, कॉपी होने लग जाता है जो डिवाइस वहाँ लगी होती है, और जिससे वो इलीगली बहुत फ़ायदा उठा सकते हैं, जिसमें आपके password, personal information, bank detail, image, video सब कुछ कॉपी हो सकता है। तीसरा एक वो क्या करते हैं, कई बार जो scamster बहुत ज़्यादा चालाक होते हैं वो आपके डिवाइस में मालवेयर इंस्टॉल कर देते हैं वहाँ से, जिससे कि पूरी की पूरी आपकी डिवाइस उनके कंट्रोल में आ जाती है। तो जैसे ही कोई भी OTP या कुछ भी आएगा तो वो वो देख पाएंगे, क्योंकि पूरी डिवाइस उनके कंट्रोल में है।
इसके बाद हम देखेंगे कि हम कैसे सेफ रह सकते हैं इस juice jacking से। इसकी दो कैटेगरी हैं, एक जिसमें कोई पैसा नहीं लगता, दूसरे के लिए हमें थोड़े पैसे लगाने पड़ते हैं। तो दो कैटेगरी में मैंने इसे डिवाइड किया है। पहला जो विदाउट कॉस्ट है, सबसे पहले डिसेबल ऑटो कनेक्ट। तो जैसे ही आप केबल से मोबाइल कनेक्ट करते हैं या कोई डिवाइस कनेक्ट करते हैं, उसमें आपको मैसेज आता है कि ऑटो कनेक्ट का ऑप्शन। तो कभी भी किसी भी डिवाइस पर आप ऑटो कनेक्ट को इनेबल ना कीजिए, हमेशा उसे डिसेबल करके रखिए, ताकि जैसे ही आप कनेक्ट करें कहीं भी तो आपका डेटा ऑटो कनेक्ट ना हो। दूसरा, हमेशा जो भी सिक्योर नेटवर्क हो उसको यूज़ करें। तीसरा, आपके अपने मोबाइल डिवाइस Laptop का जो सॉफ्टवेयर है रेगुलरली उसको अपडेट करते रहें, क्योंकि कंपनियां जो नए नए वायरस आते हैं उनके अगेंस्ट जो अपग्रेड होता है वो अपडेट निकालती रहती है। तो आपको अपना सॉफ्टवेयर जो मोबाइल या डिवाइस का है रेगुलरली अपडेट करते रहना चाहिए। जब भी आपको कभी भी अपना मोबाइल या डिवाइस किसी पब्लिक प्लेस पे चार्ज करना पड़े तो हमेशा कोशिश करें कि आप अपना फ़ोन स्विच ऑफ कर दें या डिवाइस स्विच ऑफ कर दें और उसके बाद उसे चार्ज पे लगाएं, जिससे कि आपका डेटा कॉपी नहीं होगा। हमेशा अपनी डिवाइस का जो पासवर्ड है वो बहुत स्ट्रॉन्ग रखें, जिससे कि कोई भी ईजिली आपका पासवर्ड ना ब्रेक कर सके, और अपना पासवर्ड वीकली बेसिस या मंथली या फोर्टनाइटली बेसिस पर चेंज करते रहिए। दूसरा जो कुछ तरीके हैं जिसमें हमें थोड़ा पैसा खर्च करना पड़ता है, यदि आपको बहुत बार पब्लिक प्लेस पर अपना डिवाइस चार्ज करना पड़ता है तो इसका सिंपल सॉल्यूशन है कि आप अपना चार्जर अपने साथ लेकर चलें, ताकि आपको कभी भी ये scam का सामना ना करना पड़े। दूसरा एक और बेहतर उपाय है कि आप एक अच्छे से पावर बैंक में इन्वेस्ट कर सकते हैं। आजकल पावर बैंक 800 से हज़ार रुपये में आ जाता है, तो आप एक पावर बैंक रखिए और वो पावर बैंक आपके डिवाइस को दो या तीन बार चार्ज कर देता है, तो इससे अच्छी चीज़ कोई कुछ नहीं है। आप यूएसबी डाटा ब्लॉकर भी यूज़ कर सकते हैं, जो कि दो ढाई सौ रुपये में आता है। उससे क्या होगा, जैसे ही आप अपनी केबल के आगे उस डेटा ब्लॉकर को लगा देंगे तो आपका मोबाइल या डिवाइस चार्ज होगी, लेकिन डेटा ट्रांसफ़र नहीं होगा, क्योंकि डेटा वो यूएसबी जो है ब्लॉक कर देता है। ये किसी भी अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट पर ईजिली अवेलेबल होता है। चौथा, हम लैपटॉप्स में तो एंटीवायरस यूज़ करते हैं, लेकिन मोबाइल के लिए हम एंटीवायरस यूज़ नहीं करते। तो यदि आप कुछ खर्चा कर पाएँ तो अपने मोबाइल में भी एक एंटीवायरस इंस्टॉल कर लीजिए, बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं होता, चार पाँच सौ रुपये में एंटीवायरस आ जाता है। अब हमें क्या नहीं करना चाहिए उन बातों का भी हम डिस्कशन कर लेते हैं। कभी भी अपना फ़ोन अनलॉक करके चार्ज नहीं करना चाहिए, क्योंकि जैसे ही आपने अनलॉक किया आपके डिवाइस का डेटा कॉपी हो सकता है। Don't download from unknown site, किसी भी अननोन साइट से आपको डेटा डाउनलोड नहीं करना चाहिए। किसी भी अननोन लिंक्स पर आपको क्लिक नहीं करना चाहिए। कोई भी जो आपको एडवर्टाइजमेंट दिखती है ऑनलाइन उन पर क्लिक नहीं करना चाहिए। कोई भी आपको अननोन फाइल जैसे वीडियो या इमेज भेजे जिसको आप ट्रस्ट नहीं करते, उनको कभी भी क्लिक करके रिसीव नहीं करना चाहिए। और पब्लिक वाईफाई का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए या बहुत कम करना चाहिए, क्योंकि पब्लिक वाईफाई बहुत ही ईजी तरीका है scamsters के लिए इसको आपका डेटा को चोरी करने के लिए।
गवर्नमेंट और आरबीआई क्या कर रहे हैं इसके लिए? आरबीआई ने बहुत बार वार्निंग की है, आप इसको सर्च कर सकते हैं। आरबीआई ने बहुत बार वार्न किया है पब्लिक को कि कभी भी public ports से आप चार्ज ना करें। एसबीआई ने भी गवर्नमेंट पब्लिक को वार्न किया है कभी भी हमें public charging point use नहीं करने चाहिए। कहाँ कहाँ scam के केस यूज़ हो चुके हैं juice jacking के रिलेटेड? दिल्ली, उड़ीसा, नोएडा और अदर Metro सिटीज़ में बहुत सारे केस रिपोर्ट हो चुके हैं। यहाँ लोगों की बहुत सारी कमाई भी जा चुकी है। जैसे जैसे ही स्कैमस्टर आपके मोबाइल या डिवाइस में मालवेयर इंस्टॉल करते हैं और आपके डिवाइस का कंट्रोल ले लेते हैं, तो वो आपकी फ़ोन पे, पेटीएम ऐप्स यूज़ कर सकते हैं और किसी को भी पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आपके साथ ये scam हो जाए तो आपको क्या-क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो आपको नियर जो भी साइबर पुलिस है उसमें कंप्लेंट करनी चाहिए। इसके लिए आपको अपना फ़ोन भी वहाँ डिपॉजिट करना पड़ सकता है, तो इस बात का ध्यान रखिए। आप ऑनलाइन केस भी कर सकते हैं और जिस भी यदि आपका कोई पैसा चोरी हुआ है जैसे पेटीएम, फ़ोनपे किसी भी ऐप से, तो उस कंपनी को ज़रूर आप इसकी कंप्लेंट डालें ताकि शायद वो भी आपकी हेल्प कर सके। इस रिलेटेड आपको कोई भी क्वेश्चन हो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं आपके हर क्वेश्चन का जवाब देने के लिए ऑलवेज रेडी हूँ। एक बार मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें ताकि हम लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचा सकें।
दोस्तों, आशा करता हूँ juice jacking पे मैंने जितनी भी डिटेल दी है वो आपको काम आएगी। आप इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर करें। यदि आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें ताकि इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। इसके बाद मैं वही दो बातें कहना चाहूँगा जो मैं हमेशा कहता हूँ। पहला, अपनी हेल्थ पे ध्यान दें और दूसरा, कम से कम एक अच्छा काम ज़रूर करें, जैसे किसी सीनियर सिटीजन की हेल्प करना, किसी गरीब बच्चे को खाना खिलाना या कोई भी हेल्प, किसी को हंसाना, कोई भी एक ऐसा अच्छा काम ज़रूर करें। Thank you so much.